Hi guys, मैं हूं अबीहा इंतखाब और GYANSTHALI क्लासेस में आपका स्वागत है। तो देखिए आज हम पढ़ने वाले हैं ऑपरेशन गंगा। देखिए ऑपरेशन गंगा इस टाइम करंट अफेयर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आप न्यूज़ देख रहे होंगे तो आप स्थिति देख रहे होंगे कि यूक्रेन और रूस में क्या हो रहा है इस टाइम। तो यूक्रेन से भारतीयों को बाहर निकाला जा रहा है और इस ऑपरेशन का नाम क्या दिया गया है, ऑपरेशन गंगा। जिसे तालिबान से जब भारतीयों को बाहर निकाला गया था तो उसको ऑपरेशन नाम रखा गया था ऑपरेशन देवी। वैसे ही ऑपरेशन गंगा नाम रखा गया इस ऑपरेशन का, जिसकी, जिसका टॉपिक, जिसका विषय क्या है, यूक्रेन से भारतीयों को बाहर निकालना। ठीक है, इस पे हम चर्चा करेंगे। देखिए करंट में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चंस एग्जाम्स में बनेंगे। अभी देखिए ऑपरेशन ये वैसे भी कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी ऑपरेशन चल रहा है, लेकिन फिर भी हम लोगों को लगा कि इस पे एक वीडियो बनाना चाहिए जो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप इसके बारे में जानें कि ऑपरेशन गंगा है क्या। और नोट्स की आप फिक्र बिल्कुल भी मत कीजिएगा क्योंकि पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा जहां से आप कंप्लीट नोट्स पा सकते हैं। तो नोट्स के चक्कर में आप वीडियो बीच में ही मत छोड़ दीजिएगा, वीडियो लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत सी चीज़ें समझा के बताई जाती हैं और ऐसे सिर्फ नोट्स के जरिए आप उसको नहीं पढ़ सकते। तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा कि आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी भला हो सके। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ऑपरेशन गंगा, देखिए ये इमेज आप देख रहे हैं, इस इमेज में आपको दिख रहा होगा कि बहुत से इंडियंस हैं। देखिए ये वायु सेना की फ्लाइट, वायुसेना द्वारा भारत में इन यूक्रेन, जो भारतवासी यूक्रेन में थे, कुछ स्टूडेंट्स होंगे, कुछ काम करने वाले मजदूर होंगे जो वहां पे काम कर रहे होंगे, उनको भारत में वापस बुलाया जा रहा है यूक्रेन से, क्योंकि स्थिति बहुत ज्यादा भयावह है यूक्रेन में इस टाइम। तो हर कंट्री का ये दायित्व बनता है कि उसके अगर नागरिक वहां फंसे हुए हैं तो उनको बाहर निकालना। तो वही काम भारत कर रहा है। भारत यूक्रेन से अपने जो भारतवासी उनको वहां से निकाल रहा है और इस ऑपरेशन का नाम क्या दिया गया, ऑपरेशन गंगा। नेक्स्ट हम अच्छे से इस पे बात करते हैं ऑपरेशन गंगा के बारे में। देखिए भारत युद्धग्रस्त यूक्रेन से लगातार अपने नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा अभियान चला रहा है। ठीक है, ऑपरेशन गंगा अभियान अभी तक आपको समझ में आ ही गया था कि ऑपरेशन गंगा अभियान भारत द्वारा चलाया जा रहा है यूक्रेन से अपने नागरिकों को निकालने के लिए। उसने अभी तक अपने करीब 2000 से अधिक नागरिकों को सुरक्षित बाहर निकाला है और वहां फंसे अन्य नागरिकों को पड़ोसी देशों की सीमाओं पर स्थित विभिन्न ट्रांजिट पॉइंट के माध्यम से बाहर निकालने का प्रयास कर रहा है। इस बीच विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बताया है कि यूक्रेन से भारतीयों को निकालने में सहायता के लिए एक समर्पित ट्विटर हैंडल बनाया गया है, जहां लेटेस्ट जानकारी लोगों को दी जाएगी। देखिए एक ट्विटर हैंडल ही बनाया गया ऑपरेशन गंगा के नाम से, जिसपे जो भी जानकारी होगी वो लोगों को दी जाएगी, क्योंकि ऐसी स्थिति बहुत ज्यादा भयावह होती है कि अगर किसी के भी घर वाले ऐसी जगह पे फंसे होते हैं जहां पे युद्ध की स्थिति बनी हो तो उनको बहुत ज्यादा डर होता है। और किसी भी देश की ये जो सरकार होती है उसका ये पूरा दायित्व होता है कि वो अपने देश के नागरिकों को सुरक्षित महसूस कराए और यदि वो किसी विपदा में फंसे हुए हैं तो उनको वहां से बाहर निकाले। तो देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, विदेश मंत्रालय ने कहा है कि पोलैंड, रोमानिया, हंगरी, अभी देखिए हम ट्विटर हैंडल पे भी बात करेंगे, रोमानिया, हंगरी और स्लोवाक गणराज्य के साथ सीमा पार करने वाले बिंदुओं के माध्यम से भारतीय नागरिकों को निकालने में सहायता के लिए चौबीस गुणे सात यानी कि ट्वेंटी फोर आवर्स नियंत्रण केंद्र स्थापित किए गए हैं। और विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने रविवार को बताया कि उन्होंने यूक्रेन रूस के राजदूतों से अलग-अलग बैठकें की हैं। देखिए, यूक्रेन और रूस दोनों के राजदूतों से उन्होंने बैठक की है और यूक्रेन में रह रहे भारतीय नागरिकों को लोकेशन साझा किया है ताकि उनकी सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। ठीक है, देखिए लोकेशंस पता चलेंगी तभी तो वहां से उनको बाहर निकाला जा सकेगा। कैसी स्थिति है, क्या है, इसके बारे में चर्चा की जा रही है। अभी भी यूक्रेन और रूस के राजदूतों के साथ मिलकर चर्चा हो रही है। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने रविवार को बताया है कि वो यूक्रेन और रूस के राजदूतों से अलग-अलग बैठकें कर रहे हैं और भारतीय नागरिकों की लोकेशन पता कर रहे हैं ताकि उन्हें सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। देखिए अभी ट्विटर हैंडल की जो बात की जा रही थी, ये वही ट्विटर हैंडल है, ऑपरेशन गंगा हेल्पलाइन के नाम से ट्विटर हैंडल है। ठीक है, ये ऑफिशियल है, official account of operation Ganga. ठीक है, देखिए यहाँ पे आपको जो भी इंफॉर्मेशन लेनी है या बताना है कि अगर आपके भी कोई घर वाले यूक्रेन में फंसे हुए हैं तो आप यहाँ पे भारत सरकार को इसकी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। ये हेल्पलाइन है ऑपरेशन गंगा का। ठीक है, जो ऑपरेशन ये चल रहा है यूक्रेन से भारतवासियों को भारत लाने के लिए, क्योंकि स्थिति बहुत ज्यादा खराब है इस टाइम। देखिए यूक्रेन से अब तक 907 नागरिकों को भारत वापस लाया गया है। ठीक है, 907 नागरिकों को। तो विदेश सचिव ने कहा है कि सीमा पार करके हंगरी, रोमानिया में दाखिल होना आसान है, लेकिन पोलैंड की सीमा पर स्थित सभी ट्रांजिट पॉइंट युद्ध के कारण यूक्रेन छोड़ रहे देश और विदेशी नागरिकों को भीड़ के कारण जाम हो गए हैं। देखिए जो भी स्थिति, युद्ध की स्थिति काफी खराब होगी तो बहुत से नागरिक भाग रहे होंगे रोड के रास्ते भी, तो जितने भी ट्रांजिट पॉइंट है वो युद्ध के कारण जाम हो चुके हैं क्योंकि वहां से विदेशी नागरिक भाग रहे हैं। और हंगरी, रोमानिया और स्लोवाकिया की सीमाओं के पास रह रहे भारतीय नागरिकों को चरणबद्ध तरीके से बॉर्डर पॉइंट तक पहुंचाया जा रहा है और करीब 1000 भारतीय नागरिक रोमानिया, हंगरी के रास्ते बाहर आ चुके हैं, बाहर आ चुके हैं और 1000 अन्य लोगों को सड़क मार्ग से यूक्रेन से बाहर निकाला गया है। देखिए स्थिति बहुत ज्यादा खराब है यूक्रेन की, जैसे मैं बार बार बता रही हूँ, और आप भी न्यूज में इस टाइम देख ही रहे होंगे कि यूक्रेन में बहुत भयावह स्थिति है। तो भारत के भी जो लोग हैं वहाँ पे, उनकी भी फैमिली को बहुत ज़्यादा डर है, तो वो भारतीय सरकार की तरफ से बहुत आशा की नज़रों से देख रहे हैं, बहुत आशा की दृष्टि से देख रहे हैं। तो भारत सरकार उनके लिए काम कर रही है। जितने भी ट्रांजिट पॉइंट हैं जहाँ से निकाला जा सकता है वो उस टाइम जाम की वजह से फंसे हुए हैं, लेकिन फिर भी भारत सरकार बात कर रही है और चरणबद्ध तरीके से, ठीक है, बॉर्डर पॉइंट तक पहुंचाया जा रहा है भारतीय नागरिकों को।
तो आज का यहाँ पे हमने जितने भी ऑपरेशन गंगा के बारे में बात कर ली, हमने ट्विटर हैंडल पे बात कर ली। अगर आपके भी फैमिली में कोई यूक्रेन में फंसा हुआ है तो आप भी मदद करें, और यदि कोई ऐसा है आ, आपके आसपास तो आप उनको बताएं इस ट्विटर हैंडल के बारे में कि आप भारत सरकार से सीधे अपनी जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसको बता सकते हैं, जो भी आपकी समस्याएं हैं उनको साझा कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने ऑपरेशन गंगा के बारे में जान लिया कि ऑपरेशन गंगा है क्या। ऑपरेशन गंगा यूक्रेन से भारत के लोग जो यूक्रेन में फंसे हुए हैं उनको वहां से निकालने की स्थिति है, क्योंकि यूक्रेन में युद्ध की स्थिति हो, हो रही है, युद्ध हो रहा है वहां पे रूस और यूक्रेन के बीच में। तो यूक्रेन में बहुत भयावह स्थिति है क्योंकि रूस एक बहुत बड़ी बड़ी कंट्री है, आप सब जैसे जानते हैं, और यूक्रेन एक बहुत छोटी कंट्री है, लेकिन फिर भी यूक्रेन लड़ रहा है रूस से। ठीक है, देखिए विस्तारवादी नीति का इस टाइम रूस जो पालन कर रहा है वो बिल्कुल गलत है, लेकिन यूक्रेन भी उससे पूरी टक्कर दे के लड़ रहा है। लेकिन भारत के जो भी लोग वहां पे फंसे हुए हैं यूक्रेन में, उनको निकालना भारत की सरकार का दायित्व है और वो बिल्कुल इस दायित्व को निभा रही है ऑपरेशन गंगा के जरिए। ऑपरेशन गंगा आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नोट्स पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, जहां से आप कंप्लीट नोट्स पा सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.